नमस्कार दोस्तूं कथा संचे चैनल पर आप सभी का स्वागत है इस कहानी के सभी पात्र और घटनाएं कालपनिक हैं मेरी लिखी हुई और निकहानिया रोज पढ़ने और सुनने के लिए कथा संचे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद कामिनी अपने पती संचीव और देवर राजन के साथ एक छोटे से गाउं में रहती थी संचीव एक ट्रक का ड्राइवर था इसलिए वह अक्सर घर से बाहर ही रहा करता था कामिनी और संचीव की शादी को 5 साल हो चुके थे लेकिन अभी तक कामिनी को संतान सुख की प्राप्ती नहीं हुई थी संचीव ने अपनी मा के मृत्यू के समय उनसे वादा किया था कि वह राजन का अच्छे से खयाल रखेगा और उसे पढ़ा लिखा कर एक सरकारी आफिसर बनाएगा इसलिए संचीव दिन रात खूब महनत करता था ताकि राजन अच्छे से पढ़ लिखकर जीवन में एक सफल इनसान बन सके संचीव अपने भाई राजन का बहुत ध्यान रखता था और पलक जपकते ही उसकी किसी भी इक्षा को पूरी करने से पीछे नहीं हड़ता था संचीव के पिता जी ने एक बार अपने पिता जी का इलाज करवाने के लिए अपना घर और खेत गाओं के ही महाजन के पास गिरवी रखे हुए थे उस समय उनकी आर्थिक स्थिती कभी इतनी अच्छी नहीं हुई कि वह अपना घर और खेत छुडवा सके अब संचीव धीरे धीरे रुपे चुकाता जा रहा था और जल्दी ही घर और जमीन वापस मिलने वाली थी इसलिए संचीव आजकल बहुत खुश रहता था लेकिन कामिनी के मन में कुछ और ही चल रहा था कामिनी को लगने लगा था कि उसका पति कितना मेहनत करता है महीनों घर से बाहर रहता है तब जाकर रुपे कमाता है और ये राजन दिन भर किसी बच्चे की तरह हाथ में किताबे पकड़कर पढ़ने का बहाना करके काम से जी चुड़ाता रहता है सारे संघर्ष मेरे पती के हिस्से हैं और अब जब जमीन मिलेगी तो इसमें से राजन का भी तो हिस्सा निकलेगा कामिनी यही सब सोच कर मन ही मन राजन से बहुत चिड़ती रहती थी और उसे रास्ते से हटाने के लिए कुछ उपाय सोच रही थी एक दिन कामिनी गली में खड़ी होकर चूड़ी बेचने वाले से चूड़िया खरीद रही थी उसका पती संघीव महीने भर के बाद घर आया था और यही वो समय होता था जब कामिनी अपने साज श्रिंगार पर कुछ ज़्यादा ही ध्यान देती थी ताकि पती को अपने पल्लू में बांध कर रख सके तभी उसने देखा कि उसके निम्मो भुआ हाथ में एक पुराना सा बैग पकड़े हुए चली आ रही है कामिनी को बचपन से ही अपनी भुआ जी से बहुत लगाओ था बुआ जी भी जरा उल्टे सोच की थी और किसी के परिवार में फूट डालने और साजिश करने में वो सबसे आगे थी कामिनी उन्हें आदर सहीत घर के बीतर ले गई उनके जलपान की विवस्था करने के बाद उनसे बाते करने के लिए बैठ गई बातों ही बातों में कामिनी में अपना दुखड़ा उनके सामने रो दिया कि राजन को मुफ्त में ही जायदाद में हिस्सा मिलने वाला है अब बुआ जी तो ठहरी शातिर दिमाग उन्होंने कुछ सोचते हुए कामिनी से कहा कि मेरे पास तो एक उपाय है लेकिन क्या तु कर पाएगी कामिनी की आँखे चमक उठी और कहने लगी बुआ जी आप कहो तो सही मैं कुछ भी करने को तयार हूँ तब जाकर कामिनी की बुआ जी ने धीरे धीरे अपनी सारी योजना उससे कह डाली कामिनी बड़ी प्रसन्न हुई और उसने चगन हलवाई के यहां से गर्मा करम समोसे और जले भी मंगवा कर बुआ जी की खूब खातिरदारी की बुआ जी तो दो दिनों के बाद चली गई और कामिनी अपने योजना को सफल बनाने के लिए सही मौका ढूनने लगी पंद्रह दिनों के बाद संजीव फिर से काम पर जाने वाला था और कामिनी ने सोच लिया था कि इस बार वो अपनी योजना को सफल करके रहेगी संजीव के जाते ही उसने उसी रात अपनी योजना नुसार खाना जल्दी बना लिया था गाउ में रात को सभी लोग जल्दी ही सोजाते हैं पूरे गाउ में सन्नाटा पसरा हुआ था कामिनी अपने कमरे में अपना श्रिंगार कर रही थी वो खूब अच्छे से ससवर कर आधी रात को दबे पाउ राजन के कमरे में पहुची राजन गहरी नीन में था कामिनी ने उसे जगाते हुए कहा देवर जी उठिये मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है राजन एक दो बार उठाने पर आखे मलते हुए उठ बैठा अपनी भावी को इस समय कमरे में देखकर वो चौक गया और कहने लगा भावी इस समय आप यहां क्या कर रही हो कामिनी फुस फुसाते हुए बोली देवर जी मुझे अपना बना लीजिए आपके भाईया तो हमेशा काम के सिलजिले में घर से बाहर ही रहते हैं आपको मेरा अकिलापन देखकर मुझे पर तरस नहीं आता कामिनी आधी रात को सोलह श्रिंगार के साथ अपने सपनों को हकीकत में बदलने के लिए कदम बढ़ा चुकी थी उसने सोचा था कि यदि राजन उसकी बात मान गया तो वो उसके खिलाब सबूत इकठे करके संजीव को छोटे भाई के खिलाब भढ़का देगी कि राजन के उस पर शुरुआत से ही बुरी नजर थी और अगर राजन ने उसकी बात नहीं मानी तो भी वो उस पर जूटा आरोप लगा कर उसे संजीव की नजरों में गिरात जरूर देगी भाभी की बात सुनकर राजन को बहुत गुसा आया वो जटके से बिश्तर से उतर कर खड़ा हो गया और कहने लगा भाभी आप इसी वक्त कमरे से बाहर जाईए मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी है आपने सोच भी कैसे लिया कि मैं ऐसी गिरी हुई हरकत कर सकता हूँ बस इसके आगे कामिनी को कुछ और करने की जरूरत नहीं थी वो तुरंत ही चीख ने चिलाने लगी और रोती हुई आगन में आकर जोर जोर से चिलाते हुए कहने लगी अरे लोगों कोई मुझे बचाओ ये देखो मेरा नलायक देवर मेरे साथ क्या हरकत कर रहा था भाभी के चीख पुकार सुनकर राजन तो हक्का बक्का रह गया कि एक पल में ये सब क्या हो गया भाभी ये सब क्या कहे जा रही है तब तक आगन में आज पडोस के लोग इकठा हो गये थे कामिनी ने रोते हुए कहा कि आज मेरे पती की गैर मौजूदगी में मेरे देवर ने मुझे पर गलत नजर डालने के कोशिश की है अब या तो मैं इस घर में रहूंगी या ये नीच इनसान इस घर में रहेगा पडोस की महिलाओं ने कामिनी को संभाला और कुछ लोग राजन को बरामदे से खीच कर आगन में ले आए अभी वो लोग राजन की पिटाई करते इससे पहले ही संजीव की रौपदार आवाज गुंजी और वो कड़क सर में बोला रुकिये यह आप लोग क्या कर रहे हैं संजीव को देखते ही कामिनी रोते हुए जाकर उससे लिपट गई और फुट फुट कर रोते हुए कहने लगी कि संजीव अच्छा हुआ तुम अचानक ही यहां आ गए तुम अभी और इसी वक्त इस राजन को घर से निकाल दो इसने तुम्हारी पत्मी के उपर गलत नजर डालने की कोशिश की है मैं अब इसे इस घर में बरदाश्ट नहीं कर सकती संजीव क्रोध से पत्मी को परे जटकते हुए बोला तुम्हारा दिमाग तो ठीक है न यह तुम मेरे भाई पर कितना हिनोना आरोप लगा रही हो कामिनी सिसकते हुए बोली अगर तुम्हें मुझ पर यकिन नहीं है तो आज पडोस के लोगों से पूछ लो तभी पडोस की धन्नो काकी बोलने लगी हाँ हाँ संजीव कामिनी सही कह रही है वो बहुत रो रही थी हम जब आयें तो इसकी बहुत खराब हालत हो गई थी कोई भी औरत जान बूछ कर अपनी बदनामी थोड़ी न करवाएगी संजीव गुस्चे से दात पीशते हुए बोला सच्चाई मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इतना कहकर उसने अपना स्मार्टफोन निकाला और उस दिन की वीडियो दिखा दी जब कामिनी की बुआ जी कामिनी के साथ बैट कर सारी योजना बना रही थी वीडियो देखकर कामिनी का चेहरा एकदम सफेद पढ़ गया और अब उसका सिर शर्म से जुग गया था सभी लोग कामिनी को भला बुरा कहते हुए वहां से चले गए संजीव ने कामिनी को जोर का तमाचा मारते हुए कहा मुझे तो तुम्हारी नियत के बारे में उसी दिन पता चल गया था लेकिन मैं यह देखना चाहता था कि तुम किस हद तक गिर सकती हो तुमने प्रॉपर्टी के लिए मेरे भाई के चरितर पर जुठा अरोप लगाया यदि उस दिन मैं जल्दी बाजार से नहीं आया होता तो तुम्हारी करतूद के बारे में तो मुझे पता ही नहीं चल पाता बस उसी समय मैंने ये वीडियो बना लिया क्योंकि मुझे पक्का यकीन था कि गाओं के लोग भी तुम्हारी बातों पर भरोसा जरूर करेंगे राजन हैरानी से सब कुछ देख रहा था उसे तो समझ नहीं आ रहा था कि यह सब चल के रहा है संजीव ने गुस्ते से कहा कि अब मेरी जिंदगी में तुम्हारे लिए कोई स्थान नहीं है पती-पत्नी का रिष्टा आपसी भरोसे पतिका होता है मैं परिवार के लिए कमाने के लिए बाहर जाता हूँ उस दौरान मैं भी तो अकेला होता हूँ मैं तो तुम्हारे साथ हिमानदार रहा लेकिन तुम मेरे पीट पीछे इतना बड़ा सडियन तर रच रही थी इसलिए अब मेरा और तुम्हारा एक साथ रहना नामुम्किन है जिस रिष्टे में छल कपटा जाए वो रिष्टा जहरीला बन जाता है इससे पहले कि मैं गुसे में कुछ गलत कर बैठू चुप चाप अपना सामान उठा और यहां से निकल जाओ कामिनी के पास कहने के लिए अब कुछ मी नहीं रह गया था उसके कर्म ही उसके गुनाहों की गवाही दे रहे थे इसलिए उसने भी चुप चाप अपना सामान पैक किया और अगली सुबह वहां से निकल गई उसकी घटिया सोच और लालच ने उसकी हस्ती खेलती ग्रिहस्ती को बरबाद करके रख दिया था दोश्तों संपत्ती का लालच वो जहर होता है जो रिष्टों की गरिमा को भी समाप्त करने से पीछे नहीं हटता है और जमीन जायदात के चकर में अच्छे से अच्छा रिष्टा भी जहरीला बन जाता है इसलिए कभी भी रिष्टों को संपत्ती से नहीं तौलना चाहिए क्योंकि धन समपत्ती तो आती जाती रहती है लेकिन रिष्टे अनमौल होते हैं तो दोस्तों आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद